तो क्या हाँ चाल मेरे सारे फैंस के तो भाई साहब अने इंडिंग गेमर चैनल पर आपका वापस स्वागत करता हूँ तो आग गेंशी ने पैक के एक और नई वीडियो के अंदर मैं आपका वापस स्वागत करना चाहूँगा यार यहाँ पर जैसे ही मैं उन हिली चर्लस और उन सारे राक्ष्ट समयों को माणने के बाद जैसे ही आगे भड़ा तो भाई मैंने यहाँ पर क्या देखा कि यहाँ पर आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा फिर मैंने गया सोचा कि चलो मैप में मैंने एक लोकेशन सेट कर लेता हूँ और फिर वहाँ से मैं अपनी मेंन लोकेशन पर जाओंगा जहां पर हमारा यह अगला मिसन मिलेंगा तो देखते हैं क्या मिसन होगा तो भाई यह वाला जो दुस्मन था जो आपको दिखाए दे रहा है दखाए दे रही है वही एक्चली टेलिपोर्ट करने वाली मशीन और भाई साब हिली चल का बाप बैठा हुआ है वहाँ पर खतरना क्या हम वहां से जल्दी से निकलते हैं यह भी 30 प्लस लेवल होगा मैं गारेंटी के साथ कह सकता हूँ तो यार जहां से पहले तो हम यह टेलिपोर्ट वाली मशीन को अनलॉक कर देते हैं ताकि हम आगे कभी और यहां पर आना चाहें तो हम दूसरी टेलिपोर्ट मशीन से यहां पर आ जाएं तो यार यह कैसे टाप का मांस्ट्र ए, कैसे टाप का पता नी क्या ही चीज़ है आगे बढ़ता होगा यार यहाँ से थोड़ा सा मेरी जो एनर्जी है, स्टैमिना है वो कम हो गया तो इस फैसे मैं थोटे दिर ऐसी नॉर्माली चल रहा हूँ यार इतने सारे crystal वाई परपल करके यह जो आपको चीज़ दिखाए देरी है भाई यह परपल crystal है भाई यह बहुत ही कमी मिलते है यार जहां पर अच्छी चीज़ हो और यहां पर यह हमारी यहां पर यहां पर इनको यहां पर इनको कुछ भी नहीं हुआ यार इसको इम्म्मून और मिल गया है इसको कैसे माणना है इन सब का तो चलो समझ आता है यहां पर इनको हमें नॉर्मली sword attack से मार देना होगा और नॉर्मली हमें बस अपना यह तीर कमान को इस्तेमाल करना होगा पर यह जो बड़ा भंदू है इसको यार कैसे मारें इसको इसका वाले करेक्टर को यूज करके यार मार के देखता हूँ पर भाई यहां पर इसका कुछ ज़्यादा असर नहीं हुआ है तो मैं यार काया बन चुका हूँ यार अब यहां पर यार मैंने इनका यार freeze attack करा पर इसका भी इन पर कुछ असर नहीं है इनको इम्म्यून पर इम्म्यून मिल से जा रहा है पहले यार यह छोटे-छोटे इतने हिस्तुदक रहे है न यह छोटे-छोट जाके खतम हूँ यार काफी हस तक बहुत पावर लो गई है यह तो गया भाई साब यह भी गया थोड़ी देर के अंदर बस इस पर दो तीन और फॉर्ट एटक करूंगा यह एक खतम है फिर लो भाई इस पर त्यार बस एक तलवार मानगी रह गई है काम हो गया इसका भी ज जब जब मैं प्रफर्ट को यार तोडनी को इस कर रहा हूं मिरे को ही मार डाल रही यार मेरा पैरा वाला करेक्टर घतम थर्ड वाला जो का यह नम का रहता यह इसके पास कुछ तो भी एनडजी नहीं उसके पास ऑट यहार मैक्स टू मैक्स होगी उसमोर देगा इसको समलत ते हुए मानना पड़ेगा यार आपको मेरे पास करेक्टर सी बहुत जादा कमी है बस मेरी एंबर नाम के टाकत रह गई है कुछ थोड़ी बहुत तो यहां से ना मैं यहां दूर से तीर कमाण्ड छोड़ते रहुआँ इस पर ताकि इस पर असर पड़ता रहे थोड़ा इसको तो अब देखते हैं आगे कौन कौन से में दुस्कुन दिखाई दे रहा है पहली बात तो ऊपर वाला जो ओपर आमें दिखाई दिया था वहाला और दूसरी बात इन क्रिस्टल को मिरे को जल जल दी लेना पड़ेगा पहले इन क्रिस्टल को फोड दूँ दूर से क्यों कि यार पास जाए कि मैं फोड़ होगा तो वापस से में को करेंट लएंगे और लेक्रिक चॉक की वज़े से आर बहुत ज्यादा मेरा डैमेज हो जात तो यार उपर की विवमें उपर वाला मॉंस्टर तो दखाई नी दे रहा यार वह कहां से मैलेगा पता नि पर चलो यार जब तक के लिए हम आगे चलते आर अगे इनْ लेवल वाले बंदू को मार देते हैं बंदे क्या यार इनको पता निकिया कहूं इनको बबबल कहूं क पिछले वाला था यार वो पता नहीं किस चीट क्षा था वो शायद इलेक्ट्रिक शोक्स वाली पावर का था जो लड़े थे तो यार यह ऊपर से देख भाई क्या डॉरेमौन जैसे एर गन होती ना दॉरेमौन के पास में हुआ हवा की वो गोले फेक था ऐसे यह यार इसके पावर नहीं है बस हां फोर्थ करेक्टर है उसके पास 70 HP रह गई है वो कुछ कर सकती है लिसा उसका इसके अंदर कोई रोल नहीं है वो कुछ भी करेगी तो यार वही की बार में फिनेश है तो यार वापस से इसने विंड ब्लेड अटेक स्टार्ट कर दिया है इसका क्या करे है भाई यार मेरे को ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर है ना थोड़ा वेट हमें आर करना पड़ेगा इसको धीरी-धीर करके मारना पड़ेगा नहीं तो आराम से नहीं करता है अरे यह क्या हुआ अभी तो तिनी सारी पावर थी इसके पास एक साथ कम हो गई चलो कोई बात यान कि इसको है ना हमीशा सनी वेदर के अंदर मारना पड़े करेगा इसको रेनी वेदर के अंदर बिल्कुल नहीं मारना करेगा हमें इस वाली मॉंस्टर को तो यार यहां से जो इससे मिला हमको उसे मैं कलेक्ट करता हूं और उपर चलके देखता हूं यहां पर क्या रच सए पेयर नोच चानी 09 कि तिया उस पर जो जो आत्मा से डूल रही है इनको यहां पर एक day स्टैच्व होता है इनको उसमें डाल देता है इसके पीछे चलते हुए जाना पड़ेगा क्योंकि अगर मैं इसके पीछे चलते हुए नहीं जाऊंगा तो यह वापस से अपनी दिशां को बदल देता हुआ और कहीं और ही चले जाता है अपनी डिरेक्शन चेंज करके किदर और ही चले जाएगा यह तो यहार इसके साथ-साथ और इसके पीछे-पीछे में कुछ चलना ही पड़ेगा अब यार इसको जहां पर इसकी जो प्रिफेरबल मूर्ती या फिर जो स्टैच्व कहते हैं उसे व पूंस्टर को यहां से उसको धूल चटाते हैं यह समझेन आ हो इसके पास जाके झालập पास जाकर ajust हैं सांभाज आज अगर है इतने पास मोथे तो कुछ नंकिस ना कुछ और ही टैलिपोर्ट वाला हुवड अवागा दखाई दे रहा है खाइं यह क्या तो यार अगर आप भी इंटरस्टेड हो आगे जाकर क्या हुआ एमबर कहा पर पहुंची यार यह कहीं वही दुनिया तो नहीं है जहां पर अनेंडिंग गेमर जिस दुनिया से आया था यानि कि हमारा जो मेन केरेक्टर था वो उस दुनिया से आया था तो यार यह बहुत ज़्यादा मिस्टरी वाली चीज हो गई अब आपको यार यह चीज पता चलेगी नेक्स्ट वीडियो के अंदर तो यार जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें यार यह गेंचन इंपक्ट के अंदर हम कोई और ही वर्ड में बूलना अगर आपने वो नहीं दबाया तो यार आपके पास अगले वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आएगा जिससे यार आप इसके आगे क्या हुआ है यह आप जान नहीं पाएंगे तो यार अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको प्लीज लाइक कर दें और अपने सारे दोस्तों में शियर कर दें और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना है कमेंट करना ब्लोकर ना भूलना और सब्सक्राइब तो आपको पता ही है कितना ज्यादा जरूरी है तो यार जब तक के लिए टाटा बाबाई सी यू नेक्स्ट वीडियो असली मज़ा आने वाले वीडियो में आएगा देखना